सुप्रभात बच्चों क सबसे गए लुका हो था है अपने बच्चे के लिए कुछ नहीं है कभी कभी ऐसा होता है कि हमारा कि किसी जो बच्चे नहीं सो meille है उने मत इसके कवाउट है तो ज़रा मैं सबसे पहले कविता का यह पार्ट का परिचे देती हूं, इस कविता को पढ़ते समय आखों के सामने कई चित्र बनते हैं, बच्पन का चित्र, बच्पन के खास समय खेल और साथियों का चित्र, बच्पन में हमारे फ्रेंड्स होते हैं, तो उनका भी हमें कविता मैसूस होगा, जो कविता है, कविता धीरे-धीरे पढ़ने की चीज है, उसे मन में उतरने में काफी समय लग जाता है, कभी-कभी तो बड़सों बाद हम बच्पन की पढ़ी कविता पढ़ते हैं, तो लगता है, पहली बार पढ़ा है इसे, कविता पढ़ने के बार मन के किसी कौने में घर बना लेती है घर बना लेना मतलब जगह बना लेना किसी भी चीज का स्थान बन जाना किसी मौके पर वह उभर आती है किसी भी मौके पर हमें वो कविता याद आ जाती है तो कविता कहानी सब के साथ यह होता है इसलिए हमें इससे चिंतित होने की कोई भी जरुवत नहीं है मतलब ऐसा नहीं कि हमें बहुत अच्छे से कविता याद हो गई अब एक ही बार याद करके हम भूल गए हमें कभी भी कविता याद आ सकती है या कभी भी कोई भी कहानी याद आ सकती है तो कविता को हम धीरे-धीरे समझ पाते हैं जैसे कोई भी कहनी होगी उसको हम जल्दी से कोई भी explain करेगा तो हम जल्दी से समझ जाएंगे लेकिन जो कविता होती है उसका हमें अर्थ समझना पड़ता है अगर उससे सिर्फ एक चितरी उभरता तो भी कविता काम्याब है मतलब हमने बचपन में अगर कोई कविता पड़ी है कविता अगर हमने बचपन में कोई कविता पड़ी है तो बड़े होकर अगर थोड़ी सी भी वो हमें याद है या फिर उसका हमें सीन याद है या उसका चित्र याद है मतलब हमेंने कविता को अच्छे से पढ़ा है तो ये मैंने आपको परिचा दिया था अब देखो, तब हम कविता पढ़ते हैं जरा ना जाने किस अद्रश्य पढ़ोस से निकल कर आता है वे खेलने हमारे साथ रतन जो बोल नहीं सकता खेलता था हमारे साथ एक बच्चे का वणन किया है छोटे बच्चे के विश्य में बताया गया है जिसका की नाम रतन है और क्या बुला गया है कि अद्रश्य पढ़ोस से अद्रश्य पड़ा advanced जिसका कि मतलब इस बच्चे का कोई particular घर नहीं है fix गर नहीं है इतने गरीब है ये माँ बेटे कि ये कहीं भी रह लेते हैं मतलब लेखा कि ये कहते हैं कि मतलब इसका कोई घर नहीं है कि ये इसका घर है बच्चे का वो इसका घर है ऐसा हम कुछ भी नहीं कह सकते दोनों मा बेटे कहीं भी रह लेते हैं खेलता था हमारे साथ एक टूटे खिलोने की तरह देखने में हम बच्चों की ही तरफ था वह भी बच्चा बच्चे तो सब अधिकतर जितने भी देखो तो बच्चे तो अधिकतर समान होते हैं सारे बच्चे अधिकतर समान होते हैं तो क्या है सारे बच्चों को क्या करना चाहिए सारे बच्चे अच्छे से रहते हैं एक दूसरे के साथ खेलते हैं तो सारे बच्चे कैसे होते हैं सारे बच्चे वह उसली सेम ही होते हैं अधिकतर सारे बच्चे कैसे होते हैं सेम होते हैं तो लेकिन हम बच्चों के लिए अजूबा था अजूबा की मतलब कोई भी अजीव चीज, क्योंकि हमसे भिण्य था, भिण्य मिस क्या होता है अलग होना, डिफ्रंट होना, उसको हम कहेंगे भिण, थोड़ा घھबराते भी थे हम, उससे क्योंकि समझने पाते गबराते थे कैसे गबराते थे कि कोई कुछ इस बच्चे को ना कह दे यह तो इतना चुप-चाप से बैठा रहता है इसकी तो आवाज नहीं निकलती तो मतलब उससे बोलने में भी हम लोग डरते थे न इशारों में कहीं उसकी बातों को न उसकी भेवीत आखों में हर समय दिखती उसके अंदर की चटपटा रहता चटपटा हरती घबरा हरती क्यों कि वो अपने मन के भावों को निकाल नहीं पाता था उसके अंदर की चटपटाओं को जितनी देर पर रहता पास बैठी उसकी मा निहारती रहती उसका खेलना अब जैसे जैसे जितनी देर बच्चा चटपटा था उसको बच्चे को चिंता होती उतनी देर ही वो बोल नहीं पाता तो जो उसकी मा थी वो बाजू में बैठी रह उससे दूग ना दूख किसको होता था मा को कभी कभी हम भी बिमार हो जाते हैं या कुछ में सब्सक्तारा ककी वह नहीं और हमें को छो ता है उसे दुगना दुख हमारी मा को होता है एक बच्चे और मा का प्रेम दिखाया गया है कुछ बहतर समझने लगा हूँ उसकी भाशा जो बोल नहीं पाते याद आती रतन से अधिक उसकी मा की आँपों में जलकती उसकी बेबसी कुछ बहतर समझने लगा हूँ मतलब बच्चे से ज़्यादा कोण नजर आ रही है बेबस मा बेबस नजर आ रही है उसकी भाशा तो बोल नहीं पाते याद आती रतन से अधिक उसकी मा की आँखों में जलकती बेबसी क्या होती है मजबूरी मतलब उसकी मा को बहुत दुख है कि मेरा बच्चा बोल नहीं पाता है सारे बच्चों के साथ खेल नहीं पाता है लेकिन वो बिचारी पुछ नहीं कर सकती क्यों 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 कि ये सब तो किसके हाथ में होता है उपर वाले के हाथ में अब उसका मा का बच्चा घूंगा है वह बोल नहीं पा रहा तो मा मजबूर है लेकिन वो किसके पास जाए डॉक्टर भी इसके लिए मजबूर हो गए डॉक्टरों से इलाज भी करें तो क्या है वो किस तरीके से मजबूर हो गई है कि वो उपर वाले से प्रात्ना कर सकती है उसे ज़्यादा और भी कुछ नहीं कर सकती तो उम्मीद करती हूं बच्चों आपको ये कविता अच्छे से समझ में आ गही होगी इसके बाद ये वीडियो अच्छे से आपको जान से सुनना है समझना है उसके बाद आपको नेक्स्ट मिलेगा इसका प्यडियो अफदर नवाद